वेलकम टू एसेश डिफेंस अकेडमी फ्रेंड्स आज के इस वीडियो सेशन्स में मैं आप सभी के साथ डिसकस करने वाला हूँ 200 most important previous GKK questions को जो इंडियन ने भी MR examinations और Coast Guard DB examinations में बार बार ये questions repeated हुआ है तो जो भी candidate ने भी MR और Coast Guard DB के candidate है आप लोग patience बना कर फूल वीडियो को वाच किजेगा आपके examinations में यहां से questions definitely आएगा तो चले फ्रेंड देरी न करते हुए सभी questions को एक करके discuss कर लेते हैं देखें फर्स्ट questions प्रित्वी का एक मात्र प्राकिर्तिक उपगरा है कौन सा है तो है चंद्रमा next question देखें गांधी फिल में गांधी की भूमिका किशने निभाया था तो वेंग किंग सिले ने निभाया था question number 3 देखें शिक्षक दिवस का मनाया जाता है तो यह 5 सेप्टेंबर को सिक्षक दिवस मनाया जाता है question 4 देखें जपान पर परमाडु बंब कब गिराया गया था तो यह 1945 में गिराया गया था Q5 देखिए भाकरा नांगल बांध किश नदी पर है तो यह सतलज नदी पर इस्तित है Friends काफी importance यह सभी previous questions से Defense के जितने भी as parent है आप लोग जरूर देखिएगा चाहे आप आर्मी के त्यारी कर रहे हैं नेवी का, एरफोर्स का साथ में SSE, GD, Coast Guard आप सभी जिव भी candidate है Defense related वो सभी लोग देखिएगा Next question देखिए भारत का राष्टी पुस्प किया है तो है कमल Question 7 देखिए धनराज पिल्ले किस खेल से संबन्दित है तो यह हौकी खेल से संबन्दित है Question 8 देखिए संजुक्त राष्ट संग युएनों की सुरक्षा परिशत में कितने अस्थाई सदस्य है तो पांच अस्थाई सदस्य है Question 9 देखिए कौन सा सिंदू सभित्य का अस्थान अब पकिस्तान में है तो हडपा Question 10 देखिए तेंथ चौत नामक कर किशके द्वरा लाया जता था तो माराठो द्वरा लाया जता था Question 9 देखिए नेक्श कोशन मूगलबद साहू का सही क्रम सही क्रम है पहले भाबर फिर हमायू सेर सा इसलाम सा सूरी उसके बदी जहांगीर अलंगीर बहा दूर सा उसके बद जहनदार सा आप लोग इस तरह देख लीजेगा करम और सबसे अंतिव जो सासक थे बहादूर सा दूतिय थे नेक्स्ट कोशन देखें 12 भूदान अंदोलन किस ने शुरू किया था तो बिनोबा भावे ने शुरू किया था नेक्स्ट कोशन के थर्टिन भारत में अंग्रेजी सिक्षा का किस ने शुरुवात किया था तो ये लाड मैकाले ने भारत में अंग्रेजी सिक्षा का सुरुवात किया था फोर्टिन देखे फ्लाइंग सीक के नाम से किसे जना जाता है तो मिलखा सिंग को जना जाता है कोशन फिप्टिन देखे निम्बू और संत्रे में कौन सा बिटामिन पाया जाता है तो बिटामिन सी पाया जाता है Q16 देखे, उदेज संकर किस से संबंदी थे, तो ये निर्यत्य से संबंदी थे Q17 देखे, सविधान के प्रारूप समिती के चेर्मेन कौन थे, तो डॉक्टर भीम राव अम्बेत कर थे Q18 देखे, त्री अस्तरिय पंचायती राज व्यवस्था में सर्वोच अस्थान पर क्या होता है, तो जीला परिसद होता है Q19 लक्ष दिप की रजधानी कहा है, तो ये है कावर्ती Q20 स्रिलंका की मुद्रा का नाम क्या है, तो ये है रुपिया Q23 देखे, नोबेल पुर्सकार प्राप्त करने वाल लया, परथम भारती ये कौन थे, तो वो थे, रबिंदर नार्ट टैगोर Q24 देखे, दोड़नाचार पुरुसकार किस से संबन्दी थे, तो ये दोड़नाचार पुरुसकार दिया जता है, परसीक्षक यानि स्रेष्ट गुरु को दिया जता है, खेल के चेतर में Q25 खजुराहो इस्तित है, कहा है, तो ये मद्ध पर्देश में इस्तित है Q27 देखे, राश्टी ये रक्षा कादमी इस्तित है, तो ये देहरा दुन में इस्तित है Q27 देखे, रामकृष्ण मिशन की अस्थापना किशने किय थी, तो स्वामी विवेकानन्द ने किया था Q28 भारतिय मानक समय अधारित है, तो साड़े ब्यासी डिगड़ी पुर्वी देशांतर पर अधारित है Q29 देखे, कौन सा राज भारत के सबसे पुर्वी भाग में इस्तित है, तो अणराचल परदेश है Q30 देखे, कौन सा देश नाथुला दरा के पार है, तो ये है चीन Q33 देखे, पृत्वी के नजदिक वाई मंडल के सबसे निचली परत कौन से है, तो वो है छोब मंडल Q32 भारतिय सेना में बिजयन्त नाम है, तो ये एक टैंक का नाम है बिजयन्त Q33 देखे, चीनी या त्री फाहियान किसके काल में भारत आया थे, तो ये बिकर्मा दित्तिकित सासन कल में भारत आया थे Q34 प्रख्यात सीने कलकार पृत्वी राज कपूर और राज कपूर में संबंध है, तो बाप बेटे का संबंध है Q36 देखे, भारत के किस राज सरबादिक चाओल उत्पादन करता है? भारत का कौन सा राज तो पष्शिम बंगल नेक्ष कोशन देखे भारत के किस सहर में जंतर मंतर इस्तित है दिल्ली में इस्तित है 38 देखे भारत के किस राज में दारजलिंग इस्तित है तो ये पश्चिम बंगाल में इस्तित है तेलगू किस राज की राजभासा है आंधर परदिस की राजभासा है नेक्ष्ट कोशन देखे, हौकी खेल में परतेक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं, एक ग्यारा किलाड़ी होते हैं नेक्ष्ट देखे, बंगलादेश की मुद्रा क्या है, तो टक्का है कोशन देखे 42, निल नदी के किनारे कौन सी सबवेता का विकास हुआ था, तो मिस्र सब विकास हुआ था 43 देखे, किस अस्थान पर महातमाबूध ने ज्ञान प्राप्त किया था, तो गया में ज्ञान की प्राप्ती किया थे प्रसीद नाटक सकुंतला किशने लिखी थी तो महा कभी कालीदाश ने लिखा था नेक्श देखे ज्वार सबसे उंचा कब होता है तो जब सूर्य और चंदर्मा पृतिवी के एक ही ओर होते हैं तब कौशन देखे 46 कौन सा राज भारत के ब्रिहद प्रयादीपिय पठार का भाग नहीं है तो मद्य परदेश का जो भाग है ये ब्रिहद प्रयादीपिय पठार का भाग नहीं है 47 देके खैबरदारा इस्तित है तो अफगनिस्तान और पकिस्तान के बीच में इस्तित है खैबरदारा कौन सी नदी प्रायदिपिये पठार से नहीं निकलती है तो यमुना नदी जो है ये प्रायदिपिये पठार से नहीं निकलती है पटना भी गंगा न दीके टटपर इस्तित है भारत एक धर्म निरपेक्ष देश से इसका तातपर है तो इसका तातपर होता है भारत का कोई राज अस्तरपर धर्म नहीं है नेक्श कोशन देखे राश्टी राजमार्ग यानि नेशनल हाईबे जोडते हैं तो बैपार किंद्रो और राज की राजधानियों को जोडते हैं नेक्श देखे कौन सा सहर अंगूरों की पैदवार के लिए परसीद है तो नासिक सहर अंगूर की पैदवार के लिए काफी फेमस है कोईना बांध इस्तित है महराष्ट में इस्तित है नेक्ष देखे फिप्टी फोर खरीप की फसल काटी जाती है तो ये नौवंबर के प्रारम में काटी जाती है फिप्टी फाइब देखे हिमानी यानि गिलेसियर बर्प का एक विशाल पिंड है जो क्या है हिमाले परबत की स्रेडी के सीर्स अस्तलों पर छाया रहता है संगमर्मर का पूर्ण रूप क्या है तो साउथ एसियन एसोसियेशन फॉर रिजिनल कॉपरेशन हो जाएगा नेक्ष देखे भारत आने वाले सागरिय मार्ग की खोज किस ने किया था तो वासकुर डिगामा ने किया था नेक्स्ट कोश्चन देखे 59 स्वेज नहर के खूलने से किन दो महादीपों के बीच का मार्ग छोटा हो गया है तो यूरोब से एसिया और पूर्वी अफिरका का मार्ग छोटा हो गया है कोश्चन देखे 60 परतम 20 यूद कब लड़ा गया था तो 1914 से लेकर 1918 तक लड़ा गया था किसके सासनकाल के दौरान मरठा सत्ता सर्बोज सीखर और सत्ता पर थी तो बाला जी बाजी रावस के सासनकाल के दौरान मरठा सत्ता सर्बोज सीखर और सत्ता पर थी सत्य सुधक समाज की अस्तापना किशने के था तो जोती राव फूले ने क्या था नेश कोश्चन देखे भारत के राष्ट गान जणगण मन की रचाईता कौन है तो रविंद्र नाथ टैगोर है 64 देखे भारत का महान जेश्ट बेक्ती यानि ग्रांड ओल्ड मैन आफ इंडिया के नाम से कौन परसी थे दादा भाई नौरो जेश्ट है सभी ने अवग्या अंदोलन का प्रारम्भ हुआ था तो ये 12 मार्च 1930 को प्रारम्भ हुआ था नेक्ष कोशन देखे किस परधान मंत्री ने समाजवाद के विचार धारा को आगे बढ़ाया था तो ये पंडित जोहरलाल नेहरू ने बढ़ाया था नेक्ष देखे भारत के अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से लगे समुद्र टट की लंबाई कितनी है तो ये है 100-100 किलो मिटर नेक्ष देखे क्रिश्णा नदी का उदगम अस्तल किस के समीप है तो महा बलेश्वर के समीप है प्रित्वी एक घंटे में कितने देशांतर घूम लेती है 15 डिगडी देशांतर घूम लेती है चंदरगण कब होता है जब प्रित्वी जो होती है सूर्य और चंदरमा के जब बीच आ जाती है तब चंद्रकरहां हो जाता है जब सूर्य और चंद्रमा के बीच प्रित भी आ जाती है तब question number 71 देखे का रहा है यहाँ पर British सासन द्वारा किन अस्थानों के बीच railway line शुरू की गई थी तो मुंबई से थाणे के बीच railway line शुरू किया गया था यह भारत में question 73 भारत का राष्टी पसु है तो यह है बाग question 73 भारती वाई सेना में कमिस्टंड अधिकारी का सबसे चोटा पद कौन होता है तो यह होता है 76 देखिए रित्वय कीन कारणों से होती है तो सुर्य के चारो और प्रिथवी के परिकर्मण के कारण रित्वय होती है प्रिथवी की सत्थ से सबसे दूर वाई मंडल यह परत किस नाम से बिवाद विधित है तो सबसे जो अंतिम परत है वाई मंडल यह परत वह है बहीर मं नेक्ष्ट देखे, DCM, DCM ट्रॉफी का संबंध है, फुटबॉल से, नेक्ष्ट देखे, आला रखा किस बाद यंतर्स के लिए मस्चूर थे, तबला वाधक थे, नेक्ष्ट देखे, वह मुगल बसा जिसने पंदरा वर से निर्वासित होकर गुजारे थे, तो वह था हुमा नेक्ष्ट देखे, राजसभा की बैठको के अधिक्ष्टा कौन करते हैं, बैठको की, तो उपराष्ट पती करते हैं, राजसभा की बैठको की अधिक्ष्टा, एटिटू देखे, जिस गुफा में त्री मूर्ती, ब्रम्भा, विष्णो, महेश के मुख मंडल की मूर्ती इस्तित है वो है एलिफेंटा नेक्स देखे लक्ष देव की रजधानी कहा है तो यह कावारती महराष्ट में सरवाधिक मात्रा में पाई जाने वाली उपलब्ध मिर्दा का परकार है तो देखे महराष्ट में सबसे ज़्यदा काली मिटी पाई जाती है नेक्ष देखे प्रसीद सीलो उत्किर्ण यहीं पत्थर का काटकर बनाया गया कैलास मंदिर कहां इस्तित है एलोरा में इस्तित है हरित करांती का अर्थ है तो क्रिशी के आधूनिक बिधियों के पर्यूग द्वारा प्रती एकड़ फसल की उपज को बढ़ाना ही हरित करांती का अर्थ होता है भूरक्षण को नियंत्रित किया जा सकता है तो सीढ़ी दर टीला बना कर बांध बना कर ब्रिक्षण उपर द्वारा इन सभी माध्यमों से भूरक्षण का नियंत्रित किया जा सकता है 88 देखे जम्मू और कस्मीर का रेल पत किस रेलवे जोन के अंतरगत आता है तो उत्री रेलवे जोन के अंतरगत आता है भारत के किस राज में करनड भासा बोली जाती है तो करनाटक में करनड भासा बोली जाती है संग सासित परदेश अंडमान निकोबार दीप समुख की रजधानी कौन सी है तो पोर्ट ब्लेर है नेक्ट देखे बिख्यात महा काब्बे महाभारत के रचाईता कौन है तो बेद ब्यास है गितांजली के कभी है तो रविंद्र रेनाट टाइगोर है नेक्ट कोशन देखे किन दो अस्थानों के बीच हिम सागर एक्सप्रेश चलती है तो जम्मू से कन्या कुमारी के मध्य चलती है हिम सागर एक्सप्रेश गितांजली किस सेना का एक अधिकारी पद है तो थल सेना का एक अधिकारी पद है भारत के किस राज में पवित्र तीर्थ अस्थल अमरनाथ इस्तित है तो जम्मु कस्मीर में इस्तित है 96 देखे बिख्यात परियाटन अस्थल गुलमर्ग भारत के किस छेतर में इस्तित है कस्मीर छेतर में इस्तित है गुलमर्ग 97 देखे, रेल पत के नैरो गेज की चोड़ाई होता है, तो ये होता है 2 फिट 6 इंच Next question देखे, 98 किस देश को उगते हुए सूरज की भूमी कहा जाता है, तो जपान को कहा जाता है, जपान देश को उगते हुए सूरज की भूमी 100 question देखे, किस सहर में मल्यालम भासा बोली जाती है, तो केरल राज में मल्यालम भासा बोली जाती है चंडीगड का रॉक गार्डन, यानि सैल उद्ध्यान किष ने बनवाया था, तो नेक चंदर ने बनवाया था 102 देखे, जम्मू किस नदी के किनारे इस्तित है, तवी नदी के किनारे इस्तित है कौन सा सहर अफगनिस्तान की रजधानी है, काबूल जो है अफगनिस्तान की रजधानी है कौन सा सहर जपान की रजधानी है टोकियो जो टोकियो है टोकियो सहर जपान की रजधानी है next देखे 105 किस देश की सुची अस्थम यानि पीरामीड पाय जाते हैं देखे पीरामीड पाय जाते हैं मिश्चर में कि 106 किस जानवर को रगिस्तान का जहाज कहा जता है तो उट को कहा जता है 107 किस वर्स में महात्मा गांधी का जन्म हुआ था तो 2 अक्टूबर 1879 को महात्मा गांधी का जन्म हुआ था रेल पत के मीटर गेज की चोड़ाई होती है तो एक मीटर होता है 200 का सबसे बड़ा महादीप कौन सा देश है तो एसिया महादीप है 110 देखे बीस्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है तो रूस है यह चत्रफल के द्रिष्टी से और जन्संक्या के द्रिष्टी से चाइना है बिस्व का सबसे बड़ा महादीप कौन है तो एसिया है ये बार बार रिप्ट हो रहा है बिस्व का सबसे लंबा पसु कौन है तो जिरॉफ है बीत्व का सबसे उच्चा परबस सीखर कौन है तो एवरेष्ट है भारतिय गर्ण राज के परतम राष्ट पती कौन थे तो डॉक्टर राजिंदर परसाथ थे 115 देखे माउंट एरष्ट पर चड़ने वाला परतम बेक्ती तो थे माउंट एरष्ट पर चड़ने वाले परतम बेक्ती थे तेंजिल नारगे कारगिल कस्बा किस राज में है तो जम्मु कस्मिर में इस्तित है पानीपत का पर्थम यूद लड़ा गया था तो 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 पानीपत क किस सुफी संत से संबंदी थे, तो ख्वाजा मुईनी दिन चिस्ति से संबंदी थे, किस मुगल राजा ने धार्मिक संपरदाय दीने एलाही की अस्तापना किया था, तो दीने एलाही धर्म की अस्तापना अकबर ने किया था, मानसुन हवाय कौन सी होती है, तो वर्षा रित तेना में भारती स्ताहिकों का बिद्रोव था 1877 प्रीटवी पर सबसे बड़ा बृत कौन है तो भूमध धिरेखा किस भारती नेता को भारत का लौपूरिश के नाम से जना जयता है तो सरदार बल्ला भाई पट्ल को भारत का लौपूरिश का जयता है कन्या कुमारी में रोक मेमोरियल यनि सेल असमारक को किसकी इसमर्थी में समर्पित किया गया तो स्वामी विवेका नंद की इसमर्थी में समर्पित किया गया 126 देखे माओ तेशे तुंग संबंदी थे तो चीन से संबंदी थे जलिया वाला बाग किस साहर में इस्तित थे अमरिश्वर पंजाब में इस्तित थे 13 अप्राइल 1929 को जलिया वाला बाग हत्यकांड हुआ था भारत का राश्टी पक्ची है तो मोर है जै जवान जै किसान का नारा किस ने दिया था तो लाल बहादुर सास्त्री ने दिया था 130 देखे प्रसीद उधारण है सरकार जनता की जनता द्वारा जनता के लिए किस ने दिया था ये एक नारा है किस ने दिया था तो अबरहां लिंकन ने लिया था बोध गाया किस धर्म से संब्दी था सिख धर्म के संस्थापक कौन थे तो गुरु नानक देव थे 133 देखे भारत में सबसे पहली रेलगाड़ी कप चली थी तो सोरे अप्रेल अठाव सतीरपन में चरा था नेक्सट कोश्चन देखे खारा है भारत में सबसे लंबी सडक कौन है तो लंबी सडक है भारत की सबसे लंबी सडक है एनेज़ पोटी फॉर। ठीक है एनेज़ फोटी फोर। होगा नेक्स्ट कोश्चन देखिए भारत सरबादिक सिक्षित राज है तो केरल है 136 देखिए चाचा जी के नाम से जाने जाते हैं तो पंडि जुहालन नहरू जाने जाते हैं कोश्चन देखिए 137 भारत का कौन सा सहर गुलाबी नगरी के नाम से जाना जाता है तो जैपूर जो सहर है गुलाबी नगरी के नाम से जना जता है इनकलाब जिन्दाबाद का नारा किश ने दिया था तो सरदार भगत सिंग ने दिया था इनकलाब जिन्दाबाद का नारा नेश्ट देखे भारत का सरबोच पुरसकार तो भारत रतन है नेश्ट देखे 140 भारत का सविधान को बनाने के लिए गठित सविधान सबाके देक्ष डॉक्टर जिंदर परसाथ थे भारतिय फिल्म अभिनेता सतुरुदन सीना किस राज से संबन्दी थे? बिहार राज से संबन्दी थे अली गड़ किस उत्पादन के लिए मसूर है? ताला बनाने के लिए मसूर है किस भारतिय राज में? विसा का पटनम बंदरगा इसती थे हमारे सौर परिवर में कितने ग्रा है? आठ ग्रा है भारतिये की डीजल इंजन बी निर्माण इकाई डीजल लोकोमोटीव वर्क्स कहा है इसी थे वारारसी में इसी थे डीजल लोकोमोटीव वर्क्स बैसाकी तेवार किस धर्म की लोग मनाते हैं सिक धर्म की लोग मनाते हैं सानावा किस की कृती है फिर्दावसी की कृती है पहले लागू था जमुकस्मिर में अभी नहीं नहीं है कौन सी नदी महराष्ट के नासिक से निकलती है गुदावरी नदी किस अस्थान पर तेल रिफायर नी कर खाना है तो ये बरावनी में है किस की नेतरुत में 1776 में अमिर्का को सोतन्तरता प्राप्त हुई तो जोर्ज बसिंगटन के नेतरुत में 1776 में अमिर्का सोतन्तर हुआ था राजस्थान में किस तरह के पेड़ों में पतिया पाई जाती है तो छोटी जो तरह के पेड़ों में पतिया पाई जाती है अंजु बाबी जोर्ज सम्बंदित है तो ये अथिलेटिक से सम्बंदित है कौन सी रेखा विश्वत रेखा के समनांतर है तो अच्छांस जो रेखा है विश्वत रेखा के समनांतर है पलाशी का यूद कब हुआ था तो यह 1777 में हुआ था 1877 के बिद्रो में जहांसी किरानी लक्षिम भाई ने किसके सहयोग से ग्वालियर में बिद्रो किया था तो तात्या टोपे इसके सहयोग से ग्वालियर में यहाँ पर बिद्रोग किया था अंति मुगल सासक बहादूर सा जफर की मुर्थु कहां हुए था तो यह रंगून में हुआ था नेक्ट देखिए महात्मा गांधीची की पतनी का नाम क्या था कस्तूरबा गांधी था भारती राष्टी कंगरेजल की संस्थापक कौन थे तो ए ओ हिूमड थे स्थापना किस ने किया था तो आत्म राम पांडू रंगा ने प्रात्ना समाज के अस्थापना किया था चोल प्रशासन की मुग के बिशिस्ता क्या थी तो ये ग्रामिर स्वायतत्ता थी नेक्स देखिए रेशम के केड़ों का भोज पदार्थ क्या है तो सहतूत की पत्ती है भोज पदार्थ किस सासक ने ग्रांट ट्रंक रोड का निर्माण कराया था तो सेर सासूरी ने करवाया था किस अस्थान पर सिंदू घाटी सविता का बंदरगा थी थे तो लोथल में है लोथल में क्या है सिंदू घाटी सविता का बंदरगा पुर्वोत्तर राज में सबसे बड़ा राज कौन है तो राचल परदेश है चीन असम के किस दीशा में थी थे उत्तर दीशा में थी थे मद्य पर्देश अत्रिक्त भारत का कौन सा राज सात राज्यों की सीमा को असपर्स करता है तो है असाम मद्य पर्देश के अत्रिक्त और कौन सा मतलब राज है जो सात राज्यों के साम सीमा असपर्स करता है तो है असाम कंचन जंगा परवस्तीखर कहा इस थी थे सिक्किम है, सूर्य से सबसे नजदिग्र बूध है, पुरभोतर समांतर रेलबे का मुख्याले का है, माली गाउ है, घरेलु उपयोग में पाय जाने वाले चीनी में पाया जाता है, सुक्रोज पाया जाता है, प्रतम भारतिये फिल पुस्तक वार एंड़ पीस के लेखा कौन है तो लियो टॉल श्टाय है नेक्ष देखे मुख चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करते हैं राश्टपती करते हैं ए मेरे बतन की लोगों देश भक्ति गीत किस ने लिखा परदीप ने लिखा था वायू का दबाव किस के का होता है वाय मंडली ये दाप मापने की पैमाना क्या है तो बैरोमीटर है अमीबा में कुल कितने स्टायल यानि कोशिका होता है एक होता है नागालेंड भारत की दीवत राज कब बना 1963 में बना नेक्ष देखे उत्तर पूर्व सिमान्त रेलवे से रेलवे में सबसे बड़ होती है इलेक्टरोन की खोज करता कौन थे तो जेजे थॉमसन थे नेक्ष देखे असमिय भासा में मुद्रित पर्थम पुस्तक के लेका कौन है आत्मराम सर्मा है रविंद्र नाठ टाइगोर ने भारत के राष्टी गान की अलामा किस एक और देश के राष्टी गान जाता है बिस्व का सबसे बड़ा दीप नदी दीप माजली असम के किस जिले में इस्ती थे पताल पूरी जिले में इस्ती थे ध्वानी की चाल अधिक्तम किस में होती है इस्टील में होती है किसे भविष्य की धातु का जाता है टाइटेनियम को ये भविष्य का धातु का नेक्स देखिए, मंदिरों का पूर्ण भूमी, भारत के किस राज को कहा जाता है, तमिलांडू को कहा जाता है, माराष्ट के प्रथम मुख मंत्री कौन थे, तो वाई भी चोहान थे, नेक्स देखिए, भारत का मैंचेस्टर किसे कहा जाता है, आहमदाबाद को कहा जाता है, बिहार का सोक किस नदी को आज़ता है कोसी नदी को का आज़ता है तो ये रहा टोटल 200 कोश्चन जो इंडियन ने भी इमार और कोश्टगार डीवी एक्जामिसंस के लिए काफी इंपोर्टेंट से आज के लिए इतने मिलते हैं नक्स बीडियो में तब तक लिए जाएं